चलिए चलते हैं ऐसे कुछ टर्म्स के ऊपर में जो मार्केट से जुड़ी हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क्लोजिंग प्राइस क्या है। फॉर एग्जांपल आज 20 तारीख है, 20 जनवरी है, तो 20 जनवरी को तीन बज के तीस मिनट पे रिलायंस का भाव अगर 2540 बंद हुआ है तो this is the closing price. तो क्लोजिंग प्राइस क्या हो गया? 2540। जिस भी डेट के मार्केट बंद होने के बाद में जो प्राइस रिफ्लेक्ट करते हैं that is the closing price. अब अपर सर्किट क्या है? अपर सर्किट का मतलब है कि भैया यहाँ पे एक शेयर था, सिर्फ ऊपर ही ऊपर जा रहा है और कोई बेचने को तैयार नहीं है। एक ऐसी लिमिट प्रिस्क्राइब करती है एक्सचेंज, कभी 5%, कभी 10%, कभी 20%, तो वो एक दिन में एक स्टॉक कितना ऊपर तक जा सकता है, ये उसकी अपर सर्किट की लिमिट होती है। इसका मतलब यह है कि अगर किसी शेयर ने अपर सर्किट को हिट किया है, मतलब उस शेयर की सिर्फ डिमांड ही डिमांड है, कोई भी उसको नो वन is selling, कोई उसको बेचना नहीं चाहता है। ऐसे ही अगला सवाल होगा लोअर सर्किट क्या हो जाएगा, समझ गए होंगे। वो इंट्राडे की लिमिट जो एक दिन में एक शेयर मैक्सिमम कितना गिर सकता है, वहां पे वो फ्रीज हो जाएगा, उसके बाद कोई उसको फर्दर बेच नहीं सकता। मतलब लोअर सर्किट का मतलब क्या है कि शेयर डाउन ट्रेंड में है, मतलब उसको सिर्फ sellers are there in the market, sellers हैं, नो बाय, कोई खरीदना नहीं चाहता, सिर्फ बेचने के लिए लोग खड़े हैं। इसका मतलब वो स्टॉक लोअर सर्किट लगा रहा है एक पर्टिकुलर दिन में। अब अपर सर्किट और लोअर सर्किट से एक टर्म निकल के आती है लिक्विडिटी की। लिक्विडिटी क्या होती है? लिक्विडिटी क्या है कि कितने बायर और सेलर अवेलेबल हैं एक स्टॉक में ट्रेडिंग करने के लिए। कोई कोई स्टॉक में लिक्विडिटी बिल्कुल नहीं होती, मतलब दो हज़ार शेयर्स की ट्रेडिंग दिन में हुई, पांच हज़ार दस हज़ार शेयर्स की ट्रेडिंग हुई, मतलब वो लिक्विड नहीं है, उससे ज़्यादा शेयर आप खरीद बेच नहीं सकते। बट अगर आप किसी लार्ज कैप कंपनी के स्टॉक को देखेंगे या किसी फ्यूचर एंड ऑप्शंस के शेयर्स को देखेंगे तो वहां पे लाखों करोड़ों शेयर्स की ट्रेडिंग डेली हो रही होती है, मतलब वहां पे हाई लिक्विडिटी होती है। जहां लिक्विडिटी कम होती है वहां पे आपके ट्रैप होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, वहां आप निवेश कर सकते हैं, धीरे धीरे चीजों को एक्युमुलेट कर सकते हैं, प्राइस के पीछे मत भागिए वरना प्राइस को आप ही बढ़ा देंगे। तो liquidity is very very essential, very very good for the market. अगला इंपॉर्टेंट सवाल आपके लिए रहने वाला है टी प्लस टू या टी प्लस वन या टी प्लस सेवन डेज किसको कहा जाता है। Generally delivery T plus two days में आती है। टी प्लस टू का मतलब है जिस दिन आपने ट्रेडिंग की, टी is trading दिन, उसके दो दिन बाद आपके अकाउंट में डिलीवरी आती है। तो टी प्लस टू को जब भी आप रेफर करेंगे इसका मतलब यह है trading day plus two more days जब आपके अकाउंट में डिलीवरी आएगी। What is intraday trading? Very very interesting. सब लोग इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हैं। गाइस देखिए ट्रेडिंग कितने तरह की होती है। आपने आज खरीदा कल बेचा, आज खरीदा परसों बेचा, आज खरीदा कुछ दिन के बाद बेचा। ट्रेडिंग का मतलब ट्रेड करना, खरीद के बेचने को ट्रेड कहते हैं। बट इंट्राडे ट्रेडिंग एक ऐसी चीज है जो same day, this is same day, आपने सेम डे में जब अपने सौदे का स्क्वायर अप करते हैं, जो चीज़ खरीदी है उसको बेच देते हैं, या फ्यूचर ऑप्शंस में आप काम कर रहे हैं, आपने बेचा है तो आप उसको खरीद लेते हैं, आपने सौदे को स्क्वायर अप कर देते हो। This is called as intraday trading. What is BTST? BTST आज खरीदो कल बेचो, बाय टुडे सेल टुमारो। बहुत ही कॉमन है, बहुत ही फेमस है फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेड करने वालों के लिए। ऐसे ही रहता है एसटीबीटी, मतलब जो आज बेचिए और कल खरीदिए। अगर आपको लग रहा है कि स्टॉक में मंदी आ सकती है, उसकी इक्विटी तो आप बेच नहीं सकते क्योंकि आपको ऑक्शन लग जाएगी। अगर आपके पास डिलीवरी नहीं है उसको शॉर्ट नहीं कर सकते हैं। तो शॉर्ट करने के लिए, शॉर्ट सेलिंग करने के लिए आप फ्यूचर ऑप्शंस को यूज करते हैं, फ्यूचर सेगमेंट को यूज करते हैं, जहां पे आप sell today and buy tomorrow की रणनीति पे काम कर सकते हैं, उस ट्रेडिंग स्टाइल को अपना सकते हैं। अब चलते हैं एक ऐसे पड़ाव के ऊपर में जो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। देखिए सबसे पहले इसमें आते हैं what is fundamental analysis. Fundamental क्या है गाइस? देखिए जब हम किसी कंपनी में निवेश की बातें करते हैं तो हमें मालूम होना चाहिए कंपनी क्या है, कंपनी की मैनेजमेंट कैसी है, कंपनी के फाइनेंस कैसे हैं, कंपनी कितने साल से काम कर रही है, कंपनी क्या काम कर रही है, कंपनी का प्रॉफिट कैसा है, लॉस कैसा है, क्या क्या प्रोडक्ट्स और सर्विसेज हैं, कंपनी किस मार्केट को कैप्चर करती है, कंपनी के क्लाइंट्स कैसे हैं, कंपनी के पास मार्केट शेयर कितना है, कंपनी कितनी बड़ी है, कंपनी में स्ट्रेंथ कितनी है, कंपनी की अंदर की ताकत को जानने की स्टडी को हम कहते हैं फंडामेंटल एनालिसिस। बेसिकली उसको हम देखने के लिए कंपनी की मैनेजमेंट को स्टडी करते हैं, कंपनी के फंडामेंटल स्टडी करते हैं, कंपनी की बैलेंस शीट्स को स्टडी करते हैं, उसके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट्स को स्टडी करते हैं। हाँ, ये स्टडी करने के लिए आपको कॉमर्स की नॉलेज होना जरूरी है, क्योंकि बैलेंस शीट्स को स्टडी करना, प्रॉफिट एंड लॉस को स्टडी करना, बहुत सारे रेशियोज को स्टडी करना, ये एक कॉमर्स का स्टूडेंट ही कर सकता है, चाहे वो चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, आईसीडब्ल्यूए हो, चाहे वो बीकॉम ऑनर्स का स्टूडेंट हो, चाहे बीकॉम पास का स्टूडेंट हो। अगर आपको कॉमर्स की नॉलेज है तो हाँ, आप फंडामेंटल स्टडी अच्छे से कर सकते हैं, which is very very important. Fundamental analysis के बाद में सबसे इंपॉर्टेंट आता है टेक्निकल एनालिसिस। टेक्निकल एनालिसिस, आप ये कैंडल्स देख रहे होंगे, इन कैंडल्स को रीड करना, बेसिकली चार्ट क्या कह रहा है, चार्ट में क्या स्ट्रेंथ है उस स्टॉक के अंदर में, वो स्टॉक क्या तेजी में है, किस ट्रेंड में है, वो स्टॉक चलने वाला है क्या या स्टॉक गिरने वाला है, अगर गिरा है तो कब चलेगा, चला है तो कब गिरेगा, प्रॉफिट बुकिंग कब से स्टार्ट आ जाएगी, उसमें इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स कब आ रहे हैं, रिटेल इन्वेस्टर्स कब पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उस स्टॉक की स्ट्रेंथ क्या है, ये स्टडी करने के लिए। क्योंकि देखिए फंडामेंटल बेसिकली काम करता है हर तीन महीने बाद। जब क्वार्टरली रिजल्ट्स आते हैं, कंपनी ये बताती है कि हमने पिछले तिमाही में क्या किया, क्वार्टरली एनालिसिस करके वो अपने रिजल्ट्स बताती है, हमने प्रॉफिट किया, हमारी सेल्स बढ़ी, हमने लॉस किया, क्या किया, वो है फंडामेंटल एनालिसिस। बट इस तीन महीने के अंदर में जो ट्रेडिंग चल रही होती है, जो ट्रेडर्स उसमें खेल कर रहे होते हैं, उसको स्टडी करने की जो एनालिसिस है, ये स्किल है, this is skill, this is called as technical analysis. इसी की प्रोफेशनल क्लासेस होती हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है guys, this is very very important, समझ लीजिए, this is very very important part of your investment और ट्रेडिंग इनटू stock market. अगर आप stock market कर रहे हैं, सिर्फ फंडामेंटल एनालिसिस से आप अच्छे स्टॉक्स को पिक नहीं कर सकते, क्योंकि एक अच्छा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक भी कभी भी उसमें अगर सेलिंग स्टार्ट हो जाए तो जब तक उसके क्वार्टरली रिजल्ट नहीं आएंगे, जब तक उसकी कोई बैड न्यूज सामने नहीं आएगी, वो स्टॉक में सेलिंग स्टार्ट हो जाएगी। और वो सेलिंग के लिए ये रेड कैंडल्स या उसकी बाइंग के लिए ये ग्रीन कैंडल्स को देखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इनको कैसे स्टडी करा जाता है, इसको प्राइस एक्शन कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, ये सब एक प्रोफेशनल अप्रोच, प्रोफेशनल ट्रेडर यही करते हैं guys. So this is very very important. अगर आप stock market को करियर बनाना चाहते हैं तो you have to learn technical analysis.
Before you put in your money. अगर आप हार्ड मनी बाजार में लगाना चाहते हैं तो ये नहीं सीखा तो बेकार है, अंधाधुंध काम मत कीजिए, फिर आप stock market को जुआ कहेंगे, इसको बदनाम करेंगे, इसको बाय बाय कहेंगे। So please learn technical analysis before putting all of your money into stock market. Technical analysis से अगला जुड़ा हुआ जो कीवर्ड है that is technical indicators. ये इंडिकेटर्स क्या है? देखिए, जब हम किसी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे होते हैं, किसी भी चार्टिंग एनालिसिस सॉफ्टवेयर को या टूल को इस्तेमाल कर रहे होते हैं, वहां पे बहुत सारी चीजें होती हैं जहां पे आप कह सकते हैं मूविंग एवरेज होती है, वहां पे कैंडल स्टिक्स होती हैं, है ना, बहुत सारी चीजें। लोग आरएसआई को यूज करते हैं, लोग बॉलिंगर बैंड्स को यूज करते हैं, लोग सुपर ट्रेंड को यूज करते हैं, बहुत सारी ऐसी इंडिकेटर्स, ये वो इंडिकेटर्स हैं जो आपको ट्रेडिंग करने में या एनालिसिस, टेक्निकल एनालिसिस करने में हेल्प करते हैं, तो इन्हें हम टेक्निकल इंडिकेटर्स कहते हैं। जब हम थोड़ा प्रोफेशनल जाने की कोशिश करेंगे, जब हम और अच्छे से देखने की कोशिश करेंगे, अगले पड़ाव पे जब आएंगे तब देखेंगे कौन कौन से टेक्निकल इंडिकेटर्स होते हैं। This is very very helpful guys.